मेरे भतीजे का नाम अब्दुल्ला अबुबकर है उनको उनों मेस क्रियेटिव स्कूल में पढ़ते हैं मलकपेट ब्रांच में नलकुंटा पेट्रोप्रम के बाजू जो ब्रांच है वो ब्रांच में उनों पढ़ते हैं आज दोपहर में यह हुआ कि उनकी तेलकू टीचर है ना उनको मॉब से जो क्लीन करते वो मॉब से है ना उनों की राइट आई पे मारें राइट आई पे मारने से यह हुआ कि उनका आँख फट गई और उन्हों आइनक पेन थे आइनक की कांच फुटके उसके अंदर चले गई और आँख फुट गई और एक रेटीना का छोटा पार्ट फुट गया नीचे कड़ गया तो मेरे भाई को कॉल आया कि छोटी सी भह स्क्रिप्शन पर जो स्टाफ रहता वो स्टाफ था खाली ना सी सीटीवी कामराज है वहां पर ना कोई रस्पांसिबल परसन है जाके हम जब देखे हमारे बच्चे को देखके हम पूचे क्या हुआ उन लोगा उल्टा हम आप यह बातां तो सुब हो सकते आप जाए जाके है ना पहले हॉस्पिटल में बता यह वहीं से हम लोग है ना बच्चे को है ना एलवी प्रसाद बंजराहिस हॉस्पिटल में शिफ्ट करें वहां जाके पता यह चला कि भई उसको एना मल्टिपल सर्जरी करना पड़ेगा बच्चे को और तीन से चार सर्जरी होंगे उसक तो हम यह चाह रहें कि भई यह मुतालिबा कर रहें कि स्कूल मैनेजमेंट से और वो टीचर के साथ जितना स्टिक्ट आक्शन ले सकते लेना खास तोर से अहमद बलाला साब का मैं बहुत बहुत शुकर अदा करता हूं क्योंकि उन्हों बहुत मदद करें यह मामले में और हमद बलाला साब की बहुत मदद रही इसमें और हम तमाम प्लीस ऑफीरों से भी यह गुजरश करते हैं यह मुतालिबा और साइक्शन ले सकते हैं तहीकि और कोई बच्चे के साथ ऐसा हादिशा नहों और और बच्चा क्लास में बात नहीं सुन रहा था तो बच्चे को मॉप से मारे पीट पर निशाना है बच्चे के और जब मार रहे थे जब उसके मुँपे थूखा गया टीचर थूखे ये बोले तुम मेरी बात ने सुनगे तो तुम आपको मारी दूगी मैं बोले हो ऐसा है त बच्चे का नाम अब्दूल्वाबूबकर है उन फस्ट टाइड में है मेरा नाम महम्मध अब्दूलमाजी दिम्रा ने मैं चाचा ओं लड़के का अपने चीफ्सीफ मिनिस्ट्र साथ और एड्डिकेश्टर मिनिस्ट्र से अधबन गुजारिश करता हूं कि स्ट्क्ट आ है यह ब्राइज पाज फर्स्ट प्लास के बच्चे के ऊपर जो टीचर ने वाइपर से मारने की बज़े से उसके आख की आएनक बच्चे की आख डैमेज भी बच्चे के पेरेंट्स इमेजेटली मुझे इंफार्म किये मैं बुला पहले बच्चे वह स्पितल लेकर जाओ ल तो इतने कम उमर बच्चों को मारने के लिए टीचर स्कूल कैसा लाओ करता मैरेजमेंट की एक इंपॉर्टेंट है और एक चीज़ यह है कि बच्चों के साथ सफिक ना करने का स्ट्रिक्ट खानून है उसकी बापजाई करना हर एक स्कूल वालों की जिन्मेदारी है परहा जो भी टीचर ने ये किया है उसकूल आगे ना उसकूल टीचिंग का कुछ उसकूल राइट हैना चाहिए ना उने पढ़ाना चाहिए बच्चों को ना बच्चों को पढ़ाने के खाविल है वो टीचर पेरेंस ने यहां पर कंप्लेन दिया है हम यही कहेंगे पुलिस से भ स्कूल में ना रखें और बच्चे का पूरे का पूरी जिम्मेदारी लेने की सिम्मेदारी स्कूल इंतिजामिया के परायद हो जो स्कूल इंतिजामिया का काम है कैसे टीचरों को ना रखें अगर रखते हैं तो वो भी आप भी इसके अंदर विसी तरीखे से आप भी आप भ क्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार् आना चाहिए और साथे साथ जो भी प्रोटक्शन के इंतिजामात है स्कूल के अंदर क्यामरा लगाना जो कोई चीज की वहां पर सवलत नहीं है वो चीज के ओपर भी उनको देखना पड़ेगा वरना उनके खिलाफ उनके खिलाफ भी पुलिस कारवाई करेगी मैं यही कहूं मैनेजमेंट इंतिजामिया के भरोसे के उपर उनके पर फिरोसा करके अपने बच्चों को आपकी हवाले कर रहे हैं तो आप की जिमेदारी है बच्चों की देखवाल करना तो हम यही कहेंगे कि बच्ची के आँक रेस्टोर होना उसके लिए वालदेन फिकरमन है परिशान जितना वालदेन परिशान है उससे जादा इंतिजामिया को भी परिशान होना चाहिए जबीजिए